आज 26 जुलाई है और आज का दिन बहुत खास है। लेकिन जीत भाहर की उंचाई की नहीं भारत की सेनाओं के उंचे होंसले और सच्ची विर्ता की। इतनी उंचाईयों पर विजय पाना मात्र गगंचुंबी चोटियों को फते करना नहीं है। ये देश की समूची शक्ती को दर्शाता है हमारी सेनाओं के शौरिका प्रतीक है। युद्ध सरकारे नहीं लड़ते, युद्ध पुरा देश लड़ता है। सरकारे आती जाती रहती है। लेकिन देश के लिए जो जीजने और मरने की परवाह नहीं करते हैं, वो अजर अमर होते हैं। सैनिक आज के साथ भी आने वाली पीडी के लिए अपना जीवन बलिदान करते हैं। हमारी आने वाली कल्प सुरक्षित रहें, उसलिए वो अपनी आज स्वाहा कर देता है। सैनिक जिन्दगी और मौत में वैद नहीं करते हैं। उनके लिए तो करतव यही सब कुछ होता है। करगिल में विजय भारत के वीर बेटे बेटियों के अदम्य साहस की जीत थी। करगिल में विजय भारत के संकल्पों की जीत थी। करगिल में विजय भारत के सामर्थ और संयम की जीत थी। करगिल में विजय भारत की मर्यादा और अनुशाथसन की जीत थी, करगिल में विजय प्रते देश्वासी की उमीदों और कर्तव्य परायणता की जीत थी साथियों, कारगिल यूद्ध के समय अटल जी ने लाल के लिए से जो कहा था वो आज भी हम सभी के लिए बहुत प्रासंगी है अटल जी ने तब देश को गांधी जी के एक मंत्र की याद दिलाए थी उन्होंने कहा था कि यह जी कोई दिविदा हो कि तुम्हे क्या करना है तो तुम भारत के उस सबसे असहाई व्यक्त के बारे में सोचो और स्वेम से पूछो कि क्या तुम जो करने जा रहे हैं उससे उस व्यक्ती की भलाई होगी गांधी जी के इस विचार से आगे बढ़कर अटल जी ने कहा था कि करगिल युद्ध ने हमें एक दूसरा मंत्र दिया है करगिल ने हमें दूसरा मंत्र दिया है कोई महत्वपूर्ण रिल्ले लेने से पहले हम यह सोचें कि क्या हमारा यह कदम उस सैनिक के सम्मान के अनुरूप है जिसने उन दुर्गम पहाड़ियों में अपने प्राणों की आहुती दी थी अपना रक्त बहाकर जिनों ने सर्वस्व न्योचावर किया उन शहीदों को उनको जन्म देने वाली बीर माताओं को भी मैं नमन करता हूं